Hello viewers, welcome to Pranjal's recipe. तो चलिए आज हम ग्लास केक बनाते हैं। तो इसकी रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। इस वीडियो में मैंने सारे डिटेल्स आपको बता दिए हैं कि किस तरह से ये सेल करने हैं, क्या प्राइसिंग इसकी पड़ती है। तो देखिए, पहले तो ये 200 सौ के ग्लास मैंने मार्केट से ले आई हूँ। ये प्लास्टिक के ग्लास है। हाँ, अगर आपके सिटी में प्लास्टिक बैन हो तो आप ये नहीं बना सकते हो, ठीक है। तो देखिए 200 ml का यहाँ पे मैंने ग्लास लिया है। पहले तो ग्लास को ना थोड़ा सा स्ट्रॉबेरी ग्लेज और जो पाइनएप्पल ग्लेज है उससे इस तरह से आपको दिखाई दे रहा होगा कि मैंने लाइंस ड्रॉ की है, रैंडमली ही लाइंस देनी है। और और ना उसके बाद मैंने क्या किया, ग्लास में थोड़ा सा वैनिला स्पॉन्ज जो था वो क्रश करके डाला है, ठीक है। हाथ से ही हमें क्रश करना है या फिर आप मिक्सर में भी कर सकते हो। और क्रश करने के बाद मैंने थोड़ा थोड़ा स्ट्रॉबेरी ग्लेज वहाँ पे डाला है, सॉरी स्ट्रॉबेरी क्रश डाला है और शुगर सिरप भी डाला है, ठीक है। और इस तरह से हम क्या करेंगे, अभी क्रीम से ये जो फर्स्ट लेयर है वो पिंक कलर की मैंने यहाँ पे क्रीम की है। आप चाहो तो क्रीम में भी थोड़ा सा जो स्ट्रॉबेरी इसेंस है वो आप मिक्स कर सकते हो। और देखिए अब ये हमारा सेकेंड लेयर है। सेकेंड लेयर को ही सेकेंड लेयर को भी हम क्या करेंगे, सेम उसी तरह से अभी जो वैनिला स्पॉन्ज है क्रश किया हुआ वो डालेंगे। और वैनिला स्पॉन्ज डालने के बाद थोड़ा थोड़ा शुगर सिरप डालेंगे और देन उसके बाद हम मिक्स फ्रूट फ्लेवर का कर रहे हैं तो पाइनएप्पल क्रश डालेंगे, या फिर आप मैंगो चाहो तो मैंगो भी डाल सकते हो। मैंगो और स्ट्रॉबेरी का कॉम्बिनेशन भी अच्छा लगता है। तो देखिए इस तरह से मैंने थोड़ा थोड़ा ही भरना है, ज़्यादा नहीं। आपको एक अंदाज़ा आ जाएगा कि कितना हमें भरना है, पूरा ग्लास हमें फील होना चाहिए उस तरह से हमें ये जो स्पॉन्ज है वो भरना है, ठीक है। आप अगर आप चाहो तो आधा किलो का स्पॉन्ज भी बेक कर सकते हो, पर ये मैंने जो cake की कटिंग है उसी से मैंने बनाया है, पर आप चाहो तो स्पॉन्ज बेक करके भी डाल सकते हो।
अगर आप
बेक किए हुए स्पॉन्ज से ये जो ग्लास है वो बना बनाओगे तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा चालीस रुपये तक खर्चा आएगा। तो देखिए मैंने क्या किया है, जो सेकंड लेयर है उसके लिए स्पॉन्ज पे थोड़ा सा शुगर सिरप डाला है और आपको दिखाई दे रहा होगा कि मैंने जो पाइनएप्पल ग्लेज है, सॉरी पाइनएप्पल क्रश है वो भी आ, उस क्रश पे डाला है, ठीक है, स्पॉन्ज पे डाला है। और देन उसके बाद येलो कलर के क्रीम से हम ये पूरा ढक देंगे। तो देखिए इस तरह से मार्केट में लीड भी अवेलेबल होते हैं। तो ग्लास और लीड मिला के एक ग्लास केक के लिए आपको दो रुपये खर्चा आएगा, ठीक है। मतलब ग्लास का और लीड का मिला के दो रुपये खर्चा है और बाकी का क्रीम वगैरह जो है वो मिला के कुल मिला के आपको ये जो ग्लास है वो आपका दस रुपये तक बन जाएगा। टोटल पूरा खर्चा मिला के दस रुपये तक आपका ये बन जाएगा। आप इजीली ये ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में बेच सकते हो। तो मैं ना आपको एक आइडिया दूंगी, अगर आपका आपके एरिया में ये सेल आउट नहीं हो रहा है तो icecream पार्लर में भी आप ये सेल कर सकते हो, चा, या चाहो तो कैफ़े में भी ये सेल कर सकते हो। कैफ़े में भी ज़्यादा डिमांड है इसकी। या तो लगा तो आप स्कूल के बाहर जो छोटे छोटे स्पॉट्स है मतलब जहाँ पे icecream वगैरह मिलती है, वहाँ पे भी आप रख सकते हो। ज़्यादा से ज़्यादा जो बच्चे हैं इसे प्रेफर करते हैं और इसकी ज़्यादा डिमांड है। मैं तो इसी तरह से करती हूँ, मुझे ये ग्लास बनाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्डर मिलते हैं। आप चाहो तो घर बैठे पचास ग्लास भी रोज़ के आपने सेल किए तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा चार सौ या पाँच सौ रुपये तक आपका प्रॉफिट हो सकता है, अगर आप ट्वेंटी रुपीज़ में भी होलसेल में बेचते हो। और जो होलसेल का रेट इसका ट्वेंटी रुपीज़ है, आप चाहो तो कस्टमर को ट्वेंटी रुपीज़ में दे सकते हो। तो चलिए देखिए इस तरह से अभी मैं क्या करूँगी, अभी चॉकलेट ग्लास जो है वो भी बना लूँगी और और भी ज़्यादा ऑर्डर है मुझे तो वो भी मैंने उसी तरह से रेडी किए हैं मिक्स फ्रूट फ्लेवर के। तो देखिए चॉकलेट फ्लेवर के लिए पहले तो मैंने क्या किया, चॉकलेट ग्लेज से थोड़ा सा ग्लास को रैंडमली ही जो चॉकलेट ग्लेज है ग्लास के ऊपर स्प्रेड किया है। उसके बाद चॉकलेट स्पॉन्ज यहाँ पे क्रश किया हुआ डाला है, ठीक है। और उसके बाद चॉकलेट की थोड़ी सी डच क्रीम मैंने बनाई है और उसी से हम इस तरह से लाइनिंग दे देंगे, सॉरी क्रीम से थोड़े से फ्लावर बना लेंगे। तो देखिए क्रीम में ना थोड़े से मैंने होल रखा है ताकि हमारी क्रीम ज़्यादा ना जाए, ठीक है। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा खर्चा ना क्रीम का ही होता है, अगर आप क्रीम भी सस्ती लाओगे ना तो थोड़ा सा आपको उसमें ज़्यादा प्रॉफिट मिल जाएगा। तो देखिए इस तरह से मैंने जो पैकिंग है वो रेडी कर ली है। हर एक ग्लास को मैंने अच्छी तरह से ये लीड लगाया है और लीड लगाने के बाद ये कैरेट में भर दिए हैं। अब इसी तरह से मैं कस्टमर को ये जो कैरेट है वो दे दूंगी और अगले दिन ये रिटर्न भी लूँगी। तो इसके लिए टोटल आपको खर्चा जो है एक ग्लास बनाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा दस रुपये आएगा। और ग्लास का और लीड का एक बार फिर से मैं बता देती हूँ, सिर्फ और सिर्फ दो ही रुपये में आपको ये ग्लास और लीड मिल जाएगा। और बाकी का जो एक्सपेंस है मतलब स्पॉन्ज है, क्रीम है, शुगर सिरप है, क्रश है, उसका मिला के आपको आठ रुपये खर्चा आएगा। टोटल दस रुपये आपको ये। तो चलिए आज का ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। चलो मिलते हैं इसी तरह से अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye and take care all.